नमस्कार मित्रों, आशा है कि आप ठीक होंगे और आपके स्टडी काम वगैरह ठीक चल रहा होगा। आज मैं एक और विशेष विषय के ऊपर आपके साथ बांटना चाहता हूँ, शेयर करना माँगता हूँ, और वो है बीज के बारे में। बीज, सीड। हम बीज को लगाते हैं, चाहे वो आम का बीज हो या केले का हो, फ्लावर के सीड्स हैं, कई प्रकार के बीज हम पौधे लगाते हैं, पेड़ लगाते हैं पेड़ के लिए ताकि वो फल ला सके। प्रभु हमारे परमेश्वर ने कई बार दृष्टांत इस्तेमाल किया। दृष्टांत मतलब एक ऐसा वर्ड है, शब्द है, इसका मतलब है कि कोई ऐसी कहानी या उदाहरण जिससे हम कोई आत्मिक बात सीख सकते हैं, आत्मिक लेसन, आत्मिक पाठ हम सीख सकते हैं। दृष्टांत हम उसको कहते हैं। इंग्लिश में हम पैराबल बोलते हैं, लेकिन हिंदी में दृष्टांत है। एक स्टोरी कह लीजिए, कहानी कह लीजिए, और उस कहानी के द्वारा एक संदेश लोगों तक पहुंचाना। और प्रभु यीशु मसीह ने कई दृष्टांत दिए हैं बाइबल में, और हर एक दृष्टांत के पीछे कुछ न कुछ उसका मतलब है और गहन मतलब है जो आपके लिए और मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत इम्पोर्टेंट है। कई बार उसने दृष्टांत दिया उड़ाऊ पुत्र के बारे में। कई बार उसने कहा कि मैं चरवाहा हूँ और तुम लोग भेड़े हो। कई बार उसने कहा किसी ने कोई चीज़ खो दिया, उसको पा लिया, दृष्टांत। तो दृष्टांत से वो परमेश्वर के प्रेम, परमेश्वर के बारे में, वचन के बारे में बताते हैं। तो उसी को ध्यान में रखते हुए आज मैं एक दृष्टांत, परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह का दृष्टांत आपके सामने रखूंगा और थोड़ा उसके ऊपर बताऊंगा। इसके लिए हम पढ़ेंगे लूका रचित सुसमाचार आठवां अध्याय चार से पंद्रह। लूका रचित सुसमाचार उसका आठवां अध्याय चार से पंद्रह। जब बड़ी भीड़ इकट्ठी हुई और नगर नगर के लोग उसके पास चले आते थे, तो उसने दृष्टांत में कहा, एक बीज बोने वाला बीज बोने निकला, बोते हुए कुछ मार्ग के किनारे गिरा और रौंदा गया, और आकाश के पक्षियों ने उसे चुग लिया, और कुछ चट्टान पर गिरा और उपजा, परंतु तरी न मिलने से सूख गया। कुछ झाड़ियों के बीच में गिरा और झाड़ियों ने साथ साथ बढ़कर उसे दबा लिया।
और कुछ अच्छी भूमि पर गिरा और उग कर सौ गुणा फल लाया। यह कहकर उसने ऊँचे शब्द से कहा, जिसके पास सुनने के कान हो वह सुन ले। उसके चेलों ने उससे पूछा कि यह दृष्टांत क्या है? उसने कहा, तुम परमेश्वर के राज्य की भेद, भेदों को, भेदों की समझ दी गई है, पर औरों को दृष्टांत में सुनाया जाता है, इसलिए कि वे देखते हुए भी ना देखें और सुनते हुए भी ना समझें। दृष्टांत यह है, बीज तो परमेश्वर का वचन है। मार्ग के किनारे वे हैं जिन्होंने सुना, तब शैतान आकर उनके मन में से वचन उठा ले गया जाता है कि कहीं ऐसा न हो कि विश्वास करके उद्धार पाएँ। चट्टान पर के वे हैं कि जब सुनते हैं तो आनंद से वचन तो ग्रहण करते हैं, परंतु जड़ न पकड़ने से वे थोड़ी देर तक विश्वास रखते हैं और परीक्षा के समय बहक जाते हैं। जो झाड़ियों में गिरा सो वे हैं जो सुनते हैं, पर होते होते चिंता और धन और जीवन के सुख विलास में फंस जाते हैं और उनका फल नहीं पकता। पर अच्छी भूमि में के वे वे हैं जो वचन सुनकर भले और उत्तम मन में संभाले रहते हैं और धीरज से फल लाते हैं। तो ये पद हमने, ये पैराबल आपके सामने पढ़ा, दृष्टांत पढ़ा कि कैसे बीज बोने वाला निकला। तो पहली बात हम देखते हैं परमेश्वर के वचन में जो बीज है, बीज की जो उपमा दी गई है वो परमेश्वर के वचन से दी गई है। जैसा हम पढ़ते हैं ग्यारहवां पद, आठवां अध्याय लूका का, उसका ग्यारहवां पद, दृष्टांत ये है कि बीज तो परमेश्वर का वचन है, वर्ड ऑफ गॉड। और बीज जो है आप जानते हैं उसमें बहुत सारी क्षमता होती है, पोटेंशियल होता है। अगर हम उस बीज को सिर्फ टेबल पर रख दे तो वो फल नहीं लाएगा, उसको ज़मीन में गाड़ना होगा, पानी देना होगा, उसमें खाद डालना पड़ेगा, धूप चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, कई प्रकार के न्यूट्रिशन उसको चाहिए, उसके लिए टाइम चाहिए, तब जा कर के वो फल लाता है, मतलब बढ़ता है और फिर फल लाता है। तो उसी प्रकार से परमेश्वर का वचन भी हमारे और आपके जीवन में कार्य करता है। वो बीज के समान है। अभी मैं क्या कर रहा हूँ आपके साथ? <laughs> मैं परमेश्वर का वचन आपके दिल में बोने की कोशिश कर रहा हूँ, है ना। और इस बात को ध्यान में रखते हुए कि आशा है कि आप ये बीज अपने मन में लिख रख करके उस पर ध्यान करके उसका फल ला सकें। एक और पद मैं पढ़ना माँगता हूँ, पहला पतरस एक तेईस। पहला पतरस उसका पहला अध्याय तेईसवां पद। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है कि क्योंकि तुमने नाशमान नहीं पर अविनाशी बीज से परमेश्वर के जीवते और सदा ठहरने वाले वचन के द्वारा नया जन्म पाया है। जब कोई परमेश्वर का वचन सुनता है और वो व्यक्ति जब उस वचन को ग्रहण करता है तो वो नया जन्म पाता है, वो आगे बढ़ता है अपने मसीह जीवन में। तो आइए हम वापस चलेंगे उस बीज बोने वाले के दृष्टांत की तरफ, जो कि लूका रचित सुसमाचार और उसके आठवें अध्याय में हमें मिलता है। तो पहली बात हम देखते हैं, प्रभु यीशु मसीह ने कहा बीज बोने वाला जो निकला वो बोते समय कुछ मार्ग के किनारे गिरा, रौंदा गया और आकाश के पक्षियों ने उसे चुग लिया। और इसी का जो एक्सप्लेनेशन जो दिया गया है आगे चल करके, उसने कहा कि मार्ग के किनारे के वे हैं, बारहवें पद में, जिन्होंने सुना तब शैतान आकर उनके मन में से वचन उठा ले जाता है, कहीं ऐसा न हो कि वे विश्वास करके उद्धार पाएँ। मेरे प्रियो, आप अभी परमेश्वर का वचन सुन रहे हैं, कहीं ये मार्ग में तो नहीं गिर रहा है। मार्ग वो है जो कि जहाँ पर खाद नहीं होता, जो कि अच्छी भूमि नहीं होती है, ऐसी चलता फिरता है और क्या होता है कि वो ऐसी पड़ा रहता है, उसमें जड़ नहीं जाता, ज़मीन के अंदर नहीं जाता, और पक्षी आते हैं और उसको उठा करके ले जाते हैं। उसी प्रकार से ये जो बीज मैं आपके सामने बो रहा हूँ, आपके कोशिश कर रहा हूँ कि आपके दिल में जाए, कहीं ये सिर्फ ऊपर कान से तो नहीं सुन रहे हैं और शैतान आकर के उन बीजों को उठा करके ले जाता है। जैसा लिखा हुआ है कि मार्ग के किनारे के वे हैं जिन्होंने सुना तो तब शैतान आकर उनके मन में से वचन उठा ले जाता है, कहीं ऐसा ना हो कि वे विश्वास करके उद्धार पाएं। सो इसलिए बहुत ज़रूरी है <clears throat> कि आप और हम <clears throat> परमेश्वर के वचन को सिर्फ मार्ग वाले जो ज़मीन है उस पर ना डालें, कहीं ऐसा ना हो कि वो वचन हमारे जीवन में काम ना आए। मैं एक और पद आपके लिए पढ़ना माँगता हूँ और वो है याकूब की पत्री, उसका पहला अध्याय और तेईस और चौबीस। याकूब उसका पहला अध्याय उसका तेईस और चौबीस लिखा हुआ है, जो कोई वचन का सुनने वाला हो और उस पर चलने वाला न हो तो वह उस मनुष्य के समान है जो अपना स्वाभाविक मुँह दर्पण में तो देखता है, इसलिए कि वो अपने आप को देखकर चला जाता है और तुरंत भूल जाता है कि मैं कैसा था। ज़रूर है मेरे दोस्तों, आपने अपना दर्पण, अपना मुँह दर्पण में, आईने में आज सवेरे देखा होगा, मुँह धोया होगा, ब्रश किया होगा। आशा है कि आपने ब्रश भी किया होगा <laughs> दांतों का। लेकिन हम मुँह धोते हैं सवेरे उठ के, तो अगर कोई कालिक है, कोई दाग है, कोई गंदगी है, कोई मैलापन है, तो हम उसको साफ करते हैं साबुन से, पानी से। उसी प्रकार परमेश्वर का वचन हमें बताता है कि यार यहाँ पर दाग है, यहाँ पर साफ करना है। और यदि हम सिर्फ ऐसे ही सुन करके उन, उस पर ध्यान न दें, तो ये मार्ग में गिरा हुआ वचन है जो शैतान आकर के उठा करके ले जाता है। आइए हम आगे बढ़ें। एक और ज़मीन का किस्सा दिया गया है छठवें पद में। हम वापस चलेंगे लूका रचित सुसमाचार और उसका आठवां अध्याय और छठवें पद में हम देखेंगे कि क्या लिखा हुआ है। दूसरी भूमि, और कुछ चट्टान पर गिरा और उपजा, परंतु तरी न मिलने से सूख गया। एक और भूमि है जो चट्टान वाली भूमि है, वहाँ ढेर सारे चट्टान है, भूमि तो है लेकिन चट्टान ज़्यादा है। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि वो वहाँ पर आप जानते हैं चट्टान में, पत्थरों में पानी नहीं रहता है, भूमि में रहता है, और ये चट्टान पर गिरा है। तो उसका दूसरा जो अर्थ है वो तेरहवें पद में दिया गया है। प्रभु यीशु मसीह ने उसका एक्सप्लेनेशन भी दिया है। क्या दिया है, आइए देखें। तेरहवें पद में इस प्रकार से लिखा है कि चट्टान पर के वे हैं कि जब सुनते हैं तो आनंद से वचन को ग्रहण तो करते हैं, परंतु जड़ न पकड़ने से वे थोड़ी देर तक विश्वास रखते हैं और परीक्षा के समय बहक जाते हैं। ये भी एक एक्सप्लेनेशन है। देखिए, कोई भी जब बीज हम बोते हैं तो उसका जड़ पकड़ना बहुत ज़रूरी होता है। अगर जड़ न पकड़ेगा कोई भी पौधा तो वो नहीं बढ़ेगा। आप कोई भी पौधा उठा करके देख लीजिए, चाहे जंगली पौधा हो या फल वाला पौधा है, हर एक के जड़ होता है और उस जड़ में से उसको न्यूट्रिशन, खाना पानी, खाद, ये सब मिलता है जो नीचे से जड़ से उस पौधे तक पहुँचता है। लेकिन भाई साहब, चट्टान में तो पानी नहीं है और पानी तो बहुत ज़रूरी होता है। कल ही शाम को मैंने अपने पौधों में पानी दिया। क्यों दिया? क्योंकि वो सूख रहे थे उनमें और वो पीला सा पड़ रहा था, तो मुझे, मुझे पता पड़ा कि पानी डालने की ज़रूरत है। तो उसी प्रकार से क्या होता है, जब हम परमेश्वर का वचन सुनते हैं और अगर हम उस पर ध्यान नहीं देते हैं तो वो सूख जाता है। और कई, और वो सूखता भी कैसे, कई प्रकार के टेम्पटेशन आते हैं, कई प्रकार की परीक्षाएँ हमारे जीवन में आती है और उस वचन को सुखा देती है। हम ठहर नहीं पाते क्योंकि उसमें जड़ नहीं है। और इसीलिए बहुत ज़रूरी है, कभी-कभी हमारे जीवन में परेशानियां आती हैं, बीमारियां हैं, आ, कोई हमें मिसअंडरस्टैंड कर गया उदाहरण के रूप में, या लोग हमारे विरोध में कोई झूठी-झूठी बात गढ़ रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि उसमें पवित्र आत्मा का पानी नहीं जाता है, लेकिन हम शरीर की अभिलाषाओं में फंस जाते हैं और वो जड़ नहीं पकड़ पाता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम उस जो बीज हमारे अंदर बोया, पहले तो खूब अच्छी तरह से सुना, हाँ भाई बहुत अच्छा बोला। कभी-कभी हम क्या करते हैं, चर्च जाते हैं, बहुत अच्छा कोई वचन सुनते हैं और खूब एक्साइटेड हो जाते हैं, एक दो दिन के बाद फिर वैसे ही। कभी-कभी हम कन्वेंशंस में अपने हाथ उठा लेते हैं, हाँ भाई मैं अपना जीवन देता हूँ, वचन ने काम किया, लेकिन साहब वो फिर सूख जाता दो तीन दिन के बाद। क्यों? क्योंकि हम पवित्र आत्मा को अपने जीवन में अलाउ न करके टेम्पटेशन एंड मुसीबत और दूसरी जो बातें आती हैं परीक्षा के समय, वो हमें बहका देती हैं और इस तरह से हम सूख जाते हैं और कुछ समय के बाद वो बीज का कोई मतलब नहीं रहता। हाँ, थोड़ा समय तो काम किया लेकिन कोई मतलब नहीं रहता। आइए हम तीसरे भूमि की ओर देखें, ये कौन सी भूमि है। तीसरी वाली बात हम देखते हैं सातवें पद में। लूका रचित सुसमाचार उसका आठवां अध्याय और सातवें पद में क्या लिखा है? तीसरी प्रकार की भूमि में कुछ झाड़ियों के बीच में गिरा और झाड़ियों ने साथ साथ बढ़कर उसे दबा लिया। अब उसी का एक्सप्लेनेशन हम चौदह पद में देखते हैं। प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, जो झाड़ियों में गिरा सो वे हैं जो वचन तो सुनते हैं, पर होते होते चिंता, धन, जीवन के सुख विलास में फंस जाते हैं और उनका फल नहीं फलता या पकता है। ये उस प्रकार के हैं। आप जानते हैं झाड़ियाँ, झाड़ियाँ जहाँ पर होती वहाँ पर अंधेरा सा रहता है। अंधेरा होने का मतलब वहाँ प्रकाश ठीक तरह से नहीं पहुँच पाता, और जहाँ प्रकाश नहीं पहुँचेगा सूरज का, तो नेचुरली क्या होगा, वो झाड़ियाँ उसको दबा देंगी, चोक कर देंगी और वो आगे नहीं बढ़ेगा, वहीं पर मर जाएगा। आत्मिक रीति से इसका मतलब है कि हम वचन तो सुनते हैं लेकिन हमारे ऊपर दबाव आता है। कभी-कभी क्या होता है, खूब पैसा आ जाता है हमारे जीवन में और हम परमेश्वर के वचन को भूल जाते हैं, परमेश्वर के भय को भूल जाते हैं।
हमारे जीवन में। और तो वो हमारा जो आत्मिक जो पेड़ है वो सूख जाता है, क्योंकि हमने धन पर ज़्यादा ध्यान दे दिया, वचन पर ध्यान ही नहीं दिया। कभी-कभी हम सोचते हैं कि यार ये मुझे मिल जाए, वो मिल जाए, घर बढ़िया हो गया, सब कुछ हो गया, सुख विलास हो गया। तो सुख विलास के साथ-साथ हमारा जो आत्मिक बात है वो कमज़ोर हो गया, आत्मिक जड़ जो है वो कमज़ोर हो गया। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि प्लेजर्स हैं, सुख भोग, सुख विलास, अभिलाषाएं जो हमारे जीवन में आती हैं, ये चोक करती है, झाड़ियों के समान है जो हमें दबा कर रखती है, प्रकाश हम तक नहीं पहुंच पाता और हम वहीं आ, आ, हमारी बीज, हमारा जो वचन है जो बोया गया है वहीं पर मर जाता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि आ, जो बीज बोया गया थोड़ा सा पनपा, लेकिन साहब ये अभिलाषाएं, दुनिया के केयर, लोगों के विचारधाराएं, उनकी फिलॉसफी में हम मशगूल हो जाते हैं। पैसा खूब मिल जाता है तो हम परमेश्वर का वचन भूल भाल करके बस वो ख़त्म हो गया। आधा आधा साल तो खूब अच्छा रहा, उसके बाद जहाँ सब कुछ बढ़िया हो गया तो कौन परमेश्वर, कौन परमेश्वर का वचन, कभी-कभी ऐसा हो जाता। मैंने कई लोगों को सुना, मेरे जीवन में कभी-कभी ऐसा हुआ है। और तब परमेश्वर का वचन दिलाए, नरेंद्र तुम वापस आओ। तो ये तीन तो प्रकार की हुई, लेकिन चौथी जो भूमि है उसके बारे में हम देखेंगे। आठवां जो पद है वह उस प्रकार से है, और कुछ अच्छी भूमि पर गिरा। ये वचन, ये प्रभु यीशु मसीह ने वचन के बारे में कहा, कुछ अच्छी भूमि पर गिरा और उग कर सौ गुणा फल लाया। यह कहकर उसने ऊंचे शब्द से कहा, जिसके सुनने के कान हो वह सुन ले। अरे साहब, एक चुनौती परमेश्वर के वचन ने यहाँ पर दिया है। और इसका जो हम देखते हैं एक्सप्लेनेशन, वो पंद्रहवें पद में है, आठ, लूका आठ का। पर अच्छी भूमि के वे हैं जो वचन सुनकर भले और उत्तम मन में संभाले रहते हैं और धीरज से फल लाते हैं। अब जो आ, जो बीज बोने वाला आ, जो निकला था उसने बीज बोया और ये जो है बहुत अच्छी भूमि पर गिरा। अब ये कहने का मतलब है कि ये जड़ पकड़ा अच्छी तरह से, इसमें पानी भी आ रहा है, खाद भी आ रहा है, आ, हवा भी है, ऑक्सीजन भी है, सब प्रकार की चीज़ें यहाँ पर है। तो उसी प्रकार से <clears throat> आत्मिक रीति से आ, हम देखते हैं कि जड़ हम उसी समय पकड़ेंगे जब हम परमेश्वर के वचन को ध्यान देंगे, उस पर मेडिटेट करेंगे, उसको याद करेंगे, उसको हम मानेंगे। मैं आपके लिए पढ़ना माँगता हूँ कुलुसियों उसका दूसरा अध्याय सातवां पद। कुलुसियों उसका दूसरा अध्याय सातवां पद। यहाँ पर इस प्रकार से लगा हुआ है कि लिखा हुआ है कि <clears throat> छह और सात में आपके लिए पढ़ूँगा। सो जैसे तुमने मसीह यीशु को प्रभु करके ग्रहण किया है, वैसे ही उसी में चलते रहो और उसी में जड़ पकड़ते और बढ़ते जाओ, और जैसे तुम सिखाए गए वैसे ही विश्वास में दृढ़ होते जाओ और अत्यंत धन्यवाद करते रहो। और चौकस रहो कि कोई तुम्हें उस तत्व ज्ञान और व्यर्थ धोखे के द्वारा अहेर न कर ले, जो मनुष्यों के परंपरा परंपरा मत और संसार की आदि शिक्षा के अनुसार है, पर मसीह के अनुसार नहीं, क्योंकि उसमें ईश्वरत्व की सारी परिपूर्णता तुम सदैव वास करती है। तो इस प्रकार से हम पढ़ते हैं परमेश्वर के वचन में। कुलुसियों से मैंने अभी पढ़ा कि हम उस वचन को सुन करके उसको समझते हैं और उस पर ध्यान देते हैं। एक और पद मैं आपके लिए पढ़ूँगा, इफिसियों तीन सत्रह। इफिसियों तीसरा अध्याय और सत्रह पद। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है कि और विश्वास के द्वारा मसीह तुम्हारे हृदय में बसे कि तुम प्रेम में जड़ पकड़कर और नेव डालकर सब पवित्र लोगों के साथ भली भांति समझने की शक्ति पाओ कि उसकी चौड़ाई और लंबाई और ऊंचाई और गहराई कितनी है। तो प्रियो, हमें जब परमेश्वर का वचन सुनाया जाता है, अभी आप परमेश्वर का वचन सुन रहे हैं, मैं आपको क्या दे रहा हूँ? मैं आपको परमेश्वर का वचन सुना रहा हूँ, मैं बीज बो रहा हूँ। मैं समझ लीजिए उदाहरण के रूप में मैं उस बीज बोने वाले के समान हूँ जो बीज बोने निकला, और ये बीज मैं आपके दिल में डाल रहा हूँ और आशा है कि ये आपके आ, आ, जीवन में, आपके दिल में, आपके हृदय में ये जड़ पकड़ेगा आ, अच्छी रीति से, क्योंकि ये अच्छी भूमि हो सकती है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि हम इस जड़ को पकड़ लें। परमेश्वर का वचन कहता है, आ, आ, भजन संहिता उसका पहला अध्याय और पहले कुछ पदों को मैं आपके सामने पढ़ूँगा। क्या ही धन्य है वह पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता और न पापियों के मार्ग में खड़ा होता और न ठट्ठा करने वालों की मंडली में बैठता है, परंतु वह तो यहोवा की व्यवस्था से प्रसन्न रहता और उसकी व्यवस्था पर रात दिन ध्यान करता है, करता रहता है। वह उस वृक्ष के समान है जो बहती नालियों के किनारे लगाया गया है और अपनी ऋतु में फलता है और जिसके पत्ते कभी मुरझाते नहीं, इसलिए जो कुछ वह पुरुष करे वह सफल होता है। देखा कि किस प्रकार से जो जड़ है वो पानी के साथ नदी में लगाए गए हैं और उसके पत्ते कभी मुरझाते नहीं। उसी प्रकार से परमेश्वर के वचन को आप रात दिन ध्यान करें, उसके बारे में सोचें। एम पी थ्री जो आजकल चला हुआ है उसमें आप अपना परमेश्वर का वचन भर करके उसको सुनें, उस पर ध्यान लगाएं। मनन करना बहुत ज़रूरी है। और जब आप मनन करेंगे, उसको पढ़ेंगे, उसको याद करेंगे, तो लिखा हुआ है कि मैंने तेरे वचन को अपने हृदय में रख छोड़ा है कि तेरे विरुद्ध पाप न करूँ। जवान अपनी चाल को कैसे शुद्ध रखे? तेरे वचन के अनुसार सावधान रहने से। सो हम देखते हैं कि परमेश्वर का वचन जब अच्छी भूमि पर गिरता है वो बहुत फल लाता है। और वो फल कहाँ पर पाए जाते हैं? गलतियों उसका पाँच और बाईस को मैं आपके लिए पढ़ूंगा। गलतियों पाँच बाईस पद मैं आपके लिए पढ़ना मांगता हूँ। बाईस में इस प्रकार से लिखा, बाईस और तेईस में, परात्मा का फल प्रेम, आनंद, मेल, धीरज और कृपा, भलाई, विश्वास, नम्रता और संयम है। ऐसे ऐसे कामों के विरोध में कोई भी व्यवस्था नहीं। देखा आपने, जो वचन अच्छी भूमि पर गिरा वो फल लाता है, क्योंकि उस व्यक्ति ने उस पर ध्यान दिया, उस पर मनन किया, उसको याद किया, उसकी आज्ञा का पालन किया और तब इस प्रकार से फल आया। और मेरे प्रियो, लिखा हुआ है कि जिसके कान हो वो सुन ले। अब आप सोचेंगे, अरे भाई मेरा तो कान है, कान तो सबके होते हैं, लेकिन यहाँ प्रभु यीशु मसीह कहने का मतलब है कान है, जिसके कान है का मतलब है जो सुनने के लिए तत्पर है। कभी-कभी हम बहुत कुछ सुनते हैं अपने कानों से, लेकिन उस पर ध्यान नहीं देते हैं। इसलिए परमेश्वर का वचन कहता है, का, जिसके कान हो, इसका मतलब जो ध्यान से सुनता है और उस पर अमल करता है, उस पर चलने की कोशिश करता है। तो इस प्रकार से लिखा हुआ है कि हम जब उसके वचन को सुनकर मनन करते हैं, उसके वचन को पढ़कर मनन करते हैं, तो वचन अच्छी भूमि पर गिरता है। और आशा है कि ये भूमि आप हैं जो इस वचन को ग्रहण किया, परमेश्वर आपकी अगुवाई करे। धन्यवाद।